जब बात स्वाद और सेहत दोनों की आती है तो सबसे पहले जिक्र होता है क्वालिटी और हाईजीन का 15 नवंबर 1989 जब आनंदाट की स्थापना हुई तब ही से डेरी उत्वादों में गुणवत्ता और शुद्धता के एक शानदार सफर की शुर्वाद हुई आज भी हम इंडास्ट्री की अत्यादुनिक तक्नीक का इस्तमाल करते हुए अपने ग्रहाकों को बेस्ट क्वालिटी डेरी उत्वाद पहुचा रहे हैं अपने सौ से जादा बेहत्री इंडेरी उत्वादों के साथ गुणवत्ता के स्तर को एक अलग उचाई प्रदान कर रहा है आनंदड एक से बढ़कर एक उत्वादों में से ही एक उत्वाद है आनंदार का आनंदा पनीर इसके अलग और शांदार स्वाद एवं उच्च गुणवत्ता के कारण ही देश में इसकी मांग भी अधिक है लेकिन ये फ्रेश पनी रोजाना कैसे आपकी थाली तक पहुँचता है ये बताने के लिए आपको लेकर चलते हैं आनंदा के एक प्लांट पर जहां आधनिक तकनीक से लेस मशीन कैसे कुछी घंटों में पनीर का इतनी बड़ी मात्रा में उत्पादन करती है ये देखना आपको बड़ा रोचक लगेगा पिछले कुछ वर्षों में गुणवत्ता की परिभाशा में दो नाम और जोड़ चुके हैं और वो हैं सेफटी और संक्रमन रहित उत्पादन समय के साथ कदम से कदम मिला का चलना ही आपको सफलता देला सकता है इसी उत्देशे के साथ क्वालिटी, ट्रस्ट और सेफटी इन तीन मानकों से आनंदर कभी समझोता नहीं करता और निरंतर मजबूती के साथ इन पर अडिक रहता है हम अपने सभी प्लांट्स में ये सुनिश्चित करते हैं कि सभी करमचारी, सुरक्षा और हाईजिन दिशाने देशों का पालन अवश्य करी देश के अन्यदाता यानि हमारे देश के किसानों से दूद को एकतित किया जाता है और इस शुद्ध दूद को आनंदा के अत्याधुनिक प्लांट पर पहुँचाया जाता है जहां 4 बिगरी सेल्शेस से भी कम तापमान पर इसे स्टोर किया जाता है और फिर sampling और standardization unit को भीज़ कर विभिन्य प्रकार के quality test होने के बाद पनीर बनाने की प्रक्रिया के लिए आगे भेजा जाता है और फिर शुरू होता है इस शांदार स्मार्ट मशीन का काम निश्चित मातरा में दूद को container में डाला जाता है और उसमें एक निश्चित मातरा में coagulant मिलाया जाता है अब दूद और coagulant को robotic arms के द्वारा कुछ समय तक अच्छी से mix किया जाता है अब इस mission को process के लिए आगे बढ़ा दिया जाता है मशीन के द्वारा ही water और पनीर को module में अलग कर दिया जाता है फिर module को cover करके pressing machine में भेज दिया जाता है जहां पनीर का block तयार हो जाता है अब इस पनीर के block को पानी में ठंडा होने के लिए कुछ समय के लिए छोड़ दिया जाता है इन पनीर blocks को machine के ये robotic हाथ छोटे छोटे टुकडों में काट देते हैं इसके बाद आनन्दा के वर्षों के भरोसे के साथ पनीर की packaging कर दी जाती है और बस स्वाधिष्ट पनीर आप तक पहुँचने के लिए तयार हो जाता है आनन्दा एक ideology है उस ideology में क्या होता है कि सबसे पहले ethical काम करना है फार्म गेट से लेकर के consumer तक काउ से consumer तक हर चीज में आपको ethical principles जरूरी है आनन्दा इसके लिए बहुत committed है अब अगर देखें आनन्दा इस नौन फॉर पनीर पनीर में आनन्दा ने पूरा fully automatic line लगाई आनन्दा ने इसमें बड़ी investment की और इसको fully untouch by hands किया अब अगर पनीर में preservative नहीं डालोगे पनीर को आप untouch by hands करोगे तब आप best quality का product लेके आते हो that is not for आनन्दा consumer को best quality का produce देने के लिए हम committed होते हैं बहुत बहुत धन्यवाद आनन्दा आनन्द करो आनन्दा ग्रुप अपने उत्पादों की गुणवत्ता के इस तरको रोज नई उचाईया प्रदान करने के मिशन के साथ आगे बढ़ रहा है और हमारे उत्पादों को चखने के बाद आपके चेहरे की मुस्कान हमें बता रही है कि हमारी मेहनत रंग ला रही है